Hello student, मैं राहुल सर्मा, राहुल स्टेडी सेंटर में आपका स्वागत करता हूँ आपका topic जो चल रहा था वो अर्थसास्त्र चल रहा था तो अर्थसास्त्र में मैंने आपको परीवासों के बारे में बताया था तो अर्थसास्त की मैंने जो परिवासा आपको बताए थी अर्थसास्तर वेसास्तर है जिसमें सीमिस अंसादनों से ऐसे मित एक्छाओं को पूरा किया जाता है वो अर्थसास्तर कहलाता है फिर मैंने आपको बताया था अर्थसास्त को पांच भागों में बाटा गया है पहल वारे में आपको बता दिया था तो क्योंकि इसमें जो धन-संबंदित परिवासा है इसमें धन को ही अर्थ सास्तर का केंद gu इंदू माना है फिर उसके बाद मैंने आपको बताया कल्यान संबंदित परिवासा है इसमें मारसर पीगु केनन द्वारा कल्यान संबंदित परिवासा में लिखा गया है तो मारसर पीगु केनन द्वारा परिवासा हैं दी गई थी इसमें धन मनुष्य के लिए है नेकी मनु दनसंबंदित परीवासां की विशेष्था भी आपको मैंने अच्छे से कराई थी, उसके बार मैंने कल्यान संबंदित परीवासां भी आपको अच्छे से कराई थी, तो दनसंबंदित परीवासां में मैंने आपको बताया था, एडम स्मित ने सत्रे सुचेतर में एक बुक लिखी थी, An Inquiry into the Nature and Coses of Wealth of Nation, आर्थसास्त को अधन का विज्ञान माने है और मानिवेकल्यान की अपिक्छा की, यानि सत्रे सुचेतर में एडम स्मित ने The Wealth of Nation बुक को लिखा था, और उसी कियादार पर उन्हें अर्थसास्त क पितायार्थसास्त के जनेक भी कहा जाता है, तो एडम स्मित के द्वारा भी परिवासा दी गई थी, इसमें जे भी से के द्वारा परिवासा दी की थी, वाकर और जे एस मिल के द्वारा भी परिवासाएं दी गई थी, फिर मैंने आपको जो धन्सम्बंदित परिवासा है उसमें मैंने आपको विशेष्टाओं के बारे में बताया था दंसम्मंदित विशेष्टाओं क्या थी दंसम्मंदित परिवासा में फिर उसके बाद मैंने आपको कराया था कल्याण के अंदित परिवासाओं यानि कल्याण के अंदित परिवासाओं के बारे में मैंने आपको डिटेल में कराया था कौन-कौन सी होती है तो मैंने आपको बताया था अकल्यार सम्मदित परिवासा में जो मार्शल है उसके द्वारा जो दी गही है उन्होंने बताया था Economics is a study of man action in the ordinary business of life It examines that part of individual and social action which is most closely connected with the attainment and with the use of material ठीक है तो मैंने आपको ये परिवासा बताया थी राजनितिक अर्थसास्त्र अत्वा अर्थसास्त्र मानब जीवन के साधान व्योवसाय का अध्यन है इसमें व्यक्तिगत एवं सामाजिक क्रियाओं के उस भाग का परिक्षण होता है जिसका कल्यान के लिए आवश्यक बहुत एक पदार्थों की प्राप्तिवों उप्योग में निकर्टम संबंद होता है मार्सल ने इस परस्ट कहा था कि धन मनुष्य के लिए है ने कि मनुष्य धन के लिए है तो यह मैंने आपको अच्छे से जो पिछली वीडियो मैंने आपको कराई थी उसमें एक्जाम्पलों के साथ अच्छे से मैंने आपको डिटेल में समझा दिया है तो आज फिर इसके बाद मैंने आपको बताये थी जो कुछ अन्य जो परिवासाइं दी गई है अन्य वेक्तियों द्वारा कल्याड केंदित परिवासाइं दी गई है जैसे पीगू द्वारा परिवासाइं दी गई है वेब्रीज द्वारा परिवासाइं दी गई है कैनन द्वारा दी है पैंसन द्वारा कुछ परिवासाइं दी गई है तो मैंने आपको यह अच्छे से कराया था तो फिर मैंने आपको बताया था मार्शल दोरा परिवासाय के विशेस्ता है कराये थी, मार्शल की कुछ जो परिवासत दी गई हैं, उनकी कुछ विशेस्ता हैं, वो भी मैंने आपको पिछली वीडियो में अच्छे से करा दे थी मैंने आपको बताया था मार्शल ने अर्थसास्थ को राजनितिक अर्थसास्त के अलग करके एक अर्थसास्त ही नाम दिया था उसके बाद था मार्सल ने धन के इस्थान पर मनुष्य को प्रमुख इस्थान दिया आपको मैंने अच्छे से पिछली वीडियो में बताया था मार्सल जो है धन के इस्थान पर मनुष्य को प्रमुख इस्थान दिया था चीक है तो मैंने आपको अच्छे से यह बता दिया एक ये परिवास थी आर्थिसास्त के अंतरगत के वल उनी आर्थिक क्रियाओं का दिन किया जाता जो आर्थिक कल्याण में विरद्धी करती हैं अब आर्थिक क्रिया क्या होती थी मैंने आपको पिछली वीडियो में बताया था उससे पिछली वीडियो में आर्थिक क्रिया मैंने बताया थी आर्थिक क्रिया वे क्रिया होती है जो क्रिया धन कमाने के उद्देशे से की जाती है उसे हम आर्थिक क्रिया बोलते हैं ठीक है तो आज बढ़ते हैं हम आज का टॉपिक दुल्डवता सम्मंदित परिवासा हैं यानि scarcity definition अब scarcity यानि scarcity का मतलब है जैसे रोबिन ने बताया है रोबिन ने सन 1932 में अपनी प्रकासित अपनी एक पुस्तक थी वो पुस्तक का नाम था An easy on the nature and significant finance of economic science ठीक है उनकी जो बुक का नाम था An easy on the nature and significance of economic science उन्होंने एक पुस्तक लिखी थी रोबिन दुआर 1932 में एक पुस्तक लिखी गी जो यह है उनमें अर्थसास्त को नई दिरिश्टी कोण से परिवासित किया था। उन्होंने बताया है, रोबिंस ने बताया है, अर्थसास्त तर वहविग्ञान है, जो विविन उप्योगों वाले सीमि साधनों, सीमि साधन क्या हैं? आपके पास ये से मैंने आपको एक्जाम्पल बताया था, आपके पिताजी की शेली दसाजार रुपे वो क्या है, आपके एक सीमित साधन है, लेकिन उद्देश से संबंद रखने वाले मानवी विवार का अध्यान को करता है, दुल्लब्ता संबंदित परिवासा में, यानि दुल्लब्ता का आपको मतलब बताया था, उसके बारे में भी एक बार हम बात भी कर लेते हैं, दुल्लब्ता क्या होती है, उसके बारे में मैंने आपको बताया था, दुल्लब्ता क्या होता है, दुल्लब्ता से आसे मांग के दुल्ना में पूर्ती का कम होना, यानि अगर किसी को एक हजार कपड़ों की जरुत है लेकिन उसके कपड़े साथ सो बन रहे हैं तो ये क्या है scarcity यानि दुल लगता यानि मांग की दुलना में पूर्ती का कम होना क्या कहलाता है scarcity कहलाता है ठीक है इमना आपको अर्थसास्त के सार्म जब मैंने बताया था उसमें करा दिया था ठीक है तो दुल लगता संबनित परिवासा है आप समझ गयोगा scarcity का मतलब scarcity किसे कहते हैं दुल लगता किसे कहते हैं जिसमें उसकी जो मांग है उसकी पूर्ती से कम हो जाती है तो वो क्या कहलाता है scarcity कहलाती है रोविन्स की परिवासा के मूलतत्व दिये हुए है basic element of रोविन्स definition यानि जो basic element है रोविन्स की परिवासा के कुछ मूलतत्व है उनके बारे में नीचे लिखा हुआ है तो एक बार read करते हैं मनुष्य की आवसकता है ऐसी मित होती है और जैसे ही एक आवसकता की सामने आ जाती है ठीक है यानि जैसे आपकी कोई आवसकता है मनुष्य की आवसकता है ऐसी मित होती हो जैसे ही एक आवसकता की पूर्ती हो जाती है वैसे ही दूसरी आवसकता सामने आ जाती है क्योंकि आपको पता है अगर आपकी कोई एक आवसक्ता है अगर उसके पूर्ती हो गई तो अच्छानक से आपकी जो एक्षा है किसी दूसरी भी आपकी आवसक्ता हो सकती है क्योंकि आपकी जो आवसक्ता है जो आपकी एक्षा है वो ऐसी मित होती है चीक है मनुष्य का पास साधन सीमित होते हैं यह आपको मैंने बता है अगर आप जैसे एक्जामपल आपके पिताजी की 10,000 रुपे से हैं ली तो आपके पास यह क्या है साधन सीमित है उसको यूज करना है उसको कैसे करना है वो कौन बताता है हमें अर्थसास्त्र ही बताता है तो यह इसके एक मूलतत्व है आवशक्ताओं की तीवरता मेंतर होता है आपको ही पता है जो आवशक्ताओं की जो तीवरता है उस मेंतर होता है साध्यों में उसके बाद है साधनों के वेकल्पिक प्रियोग सम्मव है कोई भी साधन है उसका वेकल्पिक प्रियोग सम्मव होता है अतार्थ जो इसका मतलब है आवशक्ता पूर्ति के एक ही साधन के अनिक प्रियोग किया जा सकते है यानि एक ही साधन है हमारे पास और उनके अनेक प्रिकार से उसे प्रियोग किया जा सकता है एसी मित आवशकता होता था वेकलपिक प्रियोग वाले सीमिस साधनों के कारण मनुश्य की सामने चुनाब की समस्याद आती है क्योंकि ऐसी मित आवाशकता है लेकिन वैकल फिरियोवनों वाले सी मित सादन आपके पास है तो उसके कारण आपको क्या होता है क्योंकि ससाधन है तो आपकी जो एक्छे हैं वो अधिक हैं इसलिए चुनाव की समझ्चुबरんだ वी पैदा होती है और आरतिक समस्या का जनम होता है क्योंकि आर्थ एक समस्या अगर आपके सामने जैसे आपके पिताजी की सेली 10,000 रुपे है और आपके पास क्योंकि आपसकी आवसक्ताइं ऐसी मित हैं आपकी एक छाएं ऐसी मित हैं तो आपको लगेगा मुझे ये भी कारे करना है और मुझे ये भी का स्याने आर्थिक जीवन का आधार भी होता है ठीक है तो किलिए रहे हैं आज मैंने आपको दुल्लवत सब्समत परिवासाइं बताई हैं उसके कुछ मूलतत्व यानि बेसिक अलिमेंट आफ रोविस डेफिनेशन कराएं हैं तो आज के लिए इतना ही थैंक यू फोर वाचें झाल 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